लेटेस्ट प्रोडक्ट की नॉलेज पाने के लिए सब्सक्राइब करें SS PROductknowledge, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, क्या हम 10 HP के VFD पर दो 5-5 HP की मोटर चला सकते हैं। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक यही रहेगा। तो मैं sangram Singh SS product knowledge YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जानते हैं इसके बारे में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अभी बात हो रही है, जैसे हमारे पास कोई VFD है 10 HP का, ये कमेंट ज़्यादातर आता है मेरे पास कि 10 HP के VFD पर क्या हम दो 5-5 HP की मोटर चला सकते हैं। देखिए VFD काम कैसे करता है ये मैं थोड़ा पहले ही बता चुका हूँ, अभी इसमें थोड़ा और बता देता हूँ मैं। जैसे हमारे पास कोई VFD है तो VFD में कट, जो कट स्पेसिफिकेशंस है, यानी कि जहाँ पर वो कट मारेगा, जहाँ पर वो करंट को आगे देना बंद करेगा या फिर वो लेना बंद करेगा, तो उसकी दो कंडीशंस हैं। एक तो है अंडरलोड, एक है ओवरलोड। या फिर कि भाई मान लीजिए 5 एम्पियर पर सेट है कि जब 5 एम्पियर solar से करंट आएगी तभी VFD चलेगा, या फिर 5 HP से अगर कम रहती है तो वो कट लगा देगा। तो ये दो तीन कंडीशंस होती हैं कि अंडरलोड पर भी वो कट मार देगा, ओवरलोड पर भी वो कट मार देगा, और तीसरी कंडीशन ये है कि जब उसकी एक पर्टिकुलर जो एम्पियर है वो नहीं आएगी, वो वहाँ भी अपना कट मार देगा। तो ये तीन कंडीशंस हैं VFD की। अब इसी पर हम एग्जांपल लेते हैं कि भाई मान लीजिए हमारे पास 10 HP का VFD controller है। पहली तो बात यह है कि जितने HP का VFD है वो उतने HP की मोटर के लिए ही डिज़ाइन किया गया है। सबसे पहली बात तो ये है। अगर ऐसा होता तो भाई कंपनी एक 10 HP का डिज़ाइन करती, एक 20 HP का डिज़ाइन करती, उसके बाद आप जोन सी मोटर चाहे उस पर चला सकते थे, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। तो अगर हम 10 HP वाले की बात करें, 10 HP पर मान लीजिए हमने पहले 5 HP की मोटर चला दी। जैसे ही आप 5 HP की मोटर चलाएंगे तो 10 HP का जो VFD controller है वो वहां पर कट लगा देगा, क्योंकि वो अंडरलोड हो जाएगा और अंडरलोड की कंडीशन पर भी VFD कट लगा देता है। तो एक तो ये कंडीशन ये रहती है कि अंडरलोड कंडीशन में भी आपका VFD कट लगा देगा। उसके बाद अगर आप स्पेसिफिकेशन सेट करते हो, जैसे मेरे पास कमेंट आया था कि भाई क्या हम 5 HP के VFD controller पर क्या हम 3 HP की मोटर चला सकते हैं, तो जो 5 HP का VFD controller है अगर आप उसको 3 HP के स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से सेट कर दो तो वहाँ पर आपकी मोटर चल जाएगी। ये एक कंडीशन है उसमें।
अब 10 HP वाले में ये कंडीशन नहीं कर सकते आप, क्योंकि 5 HP का लोड बहुत कम हो जाएगा। उसके बाद अगर आपने सेट कर भी दी, आप मान लीजिए उसकी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से कि जिससे आपकी 5 HP की मोटर चल जाए, आपने दो अलग अलग स्ट्रिंग बना दी और उसके हिसाब से आपकी 5 HP की मोटर की स्पेसिफिकेशन सेट हो गई। अब जैसे 10 HP के VFD controller पर जैसे ही आप 5 HP की मोटर चलाएंगे तो वहाँ वो कट नहीं लगाएगी, लेकिन उसके बाद जैसे ही आप दूसरी मोटर ऑन करोगे तो दूसरी मोटर के ऑन होते ही वो एकदम ओवरलोड कंडीशन में चला जाएगा, क्योंकि उसका जो लोड है, अब जो मोटर को जो स्टार्टिंग होने में जो लोड चाहिए वो तो अपना लोड लेगी, उससे पहले एक मोटर रनिंग में ऑलरेडी चली हुई है, तो वहाँ पर वो ओवरलोड कंडीशन में चला जाएगा। तो इन दोनों केस में आपकी मोटर नहीं चल सकती। कई बार मेरे पास सवाल आता है कि भाई ज़्यादा HP के VFD पर हम क्या कम HP की मोटर चला सकते हैं? तो भाई उसका जवाब यही है, जैसे हम 5 HP का एग्जांपल लें कि 5 HP की अगर आपके पास VFD controller है और आप उस पर 3 HP की मोटर चलाना चाहें तो उसके हिसाब से आपको स्पेसिफिकेशन सेट करनी पड़ेंगी। जैसे आप अगर स्पेसिफिकेशन सेट करने में आप कामयाब रहे तो आप वहाँ पर अपनी 3 HP की मोटर को चला सकते हैं। लेकिन 10 HP वाले पे ये अंडरलोड चला जाएगा। 10 HP वाले पे आपकी एक 5 HP की मोटर भी नहीं चलेगी। अगर आप दो मोटर चलाना चाहें तो ओवरलोड कंडीशन में चला जाएगा, क्योंकि एक ही कंडीशन होगी, या तो आप दोनों को एक साथ ऑन करोगे। अगर एकदम नहीं, मान लीजिए फर्स्ट टाइम आपने जैसे 5 HP की मोटर चलाई, अब 5 HP की मोटर जब आप चलाते हो तो वो अंडरलोड कंडीशन में चली गई, लेकिन उसके बचाव के लिए आप मान लीजिए दो मोटर्स हैं आपके पास पाँच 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 HP की और आपने इकट्ठी वो चला दी, तो जैसे ही आप इकट्ठी चलाओगे तो वो उस टाइम भी ओवरलोड कंडीशन में चला जाएगा, क्योंकि दो पाँच HP की मोटर जितना लोड लेती हैं, 10 HP की एकदम से स्टार्टिंग में इतना लोड नहीं लेती। और उसके बाद हम बात करते हैं एम्पियर की। भाई जो 5 HP की जो मोटर है वो लगभग लगभग 10 एम्पियर के आसपास करंट लेती है, एक जो 5 HP की मोटर है। और जो हमारे पास 10 HP की मोटर होती है, मेरे पास जो लिस्ट है, जो लूबी कंपनी की लिस्ट है मेरे पास, उसके लिस्ट के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, तो उसमें जो 5 HP की मोटर है वो 10 एम्पियर करंट लेती है, और जो 10 HP की मोटर है वो उसमें लेती है 18 एम्पियर करंट। अब दोनों कंडीशंस को हम देखते हैं, एक जगह तो हमारे पास है 18 एम्पियर करंट, और अगर हम दो 5 HP की मोटर चलाई तो वहाँ हमारी हो गई 20 एम्पियर करंट। यानी कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि वो VFD हमारा क्या पता इतनी करंट ना दे पाए। अगर हमने मान लीजिए पैनल की स्ट्रिंग हमने सेट कर दी, पैनल हमने लगा दिया कि भाई ये हमें इतनी करंट दे दे या 20 एम्पियर तक दे दे, उसके बाद भी VFD में दोनों कंडीशन में आपको बता चुका हूँ, अंडरलोड और ओवरलोड, ये दोनों कंडीशन वहाँ पर उत्पन्न होंगी, जिसकी वजह से आप अपनी मोटर को रन नहीं कर सकते। इसका आसान तरीका ये है, आजकल कुछ इन्वर्टर आए हुए हैं हाइब्रिड इन्वर्टर, जो कि कोई 48 वोल्ट में है, कोई आपका 60 वोल्ट में है, एक दो कंपनियों ने निकाला है हाइब्रिड इन्वर्टर, तो वो आप ले सकते हैं। उस केस में क्या है, उस केस में आपकी दोनों चीज़ चल जाती हैं, आपकी मोटर भी चल जाती है आपके पास बैकअप भी बचता है थोड़ा बहुत बैटरीज में जो है, और साथ ही साथ आप उस पर अपने घर का लोड भी चला सकते हो। मान लीजिए आपको पाँच एच की या सात एच की मोटर चलानी है, तो पाँच एच की अगर मोटर चलानी है तो वहाँ आप दस के वी का इन्वर्टर ले सकते हो। सात एच पी में तो आपको कम से कम पंद्रह के वी का लेना पड़ेगा, लेकिन अगर आप पाँच एच पी के आपके पास मोटर है तो वहाँ पर आप दस के वी का इन्वर्टर ले सकते हो, हाइब्रिड इन्वर्टर, जो कि आपका साठ या अड़तालीस वोल्ट में हो, जिससे आपकी जो मोटर भी रन हो जाए और साथ ही साथ आपके घर का लोड भी चलता रहे। तो भाई ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने बताया कि जो VFD डिज़ाइन किए गए हैं वो प्रॉपर उतनी ही HP के मोटर के लिए डिज़ाइन किए गए हैं जितनी HP की आपकी मोटर है। तो अगर आप उस पर जुगाड़बाजी करना चाहें तो जुगाड़बाजी ना करें, उससे पहले थोड़ा आ, किसी से डिस्कस कर लें या कंपनी से पूछ लें, लेकिन ये जुगाड़बाजी मत करें आप, क्योंकि उसमें आपके प्रोडक्ट के चलने का भी एक डर रहता है और साथ ही साथ अगर आपका कोई प्रोडक्ट ख़राब हो गया तो वो भी आपका एक नुकसान हो जाएगा। तो इससे संबंधित अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।